हेलो गाइस, Karwa chauth की तैयारियों में मैंने शामिल किया है अपने पेडिक्योर मैनीक्योर को और मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर दिया था तो मैंने दो पैकेट पेडिक्योर के मंगाए हैं और उस वो आ गया है मेरा ऑर्डर और मैं कर रही हूँ तैयारी अब Karwa chauth के लिए और बाकी मैं फेशियल वगैरह बाहर कराऊंगी, लेकिन मैं कुछ तैयारी घर में कर रही हूँ। वैसे मैं बाहर से बुलाती थी अर्बन क्लैप से, लेकिन अभी हम यहाँ नए हैं तो हम यहाँ किसी को नहीं बुला रहे हैं और हम खुद ही घर में कर रहे हैं। तो मेरा फ़र्स्ट स्टेप आप देख रहे हैं, उसमें मैंने फ़र्स्ट पैकेट खोला है जिसमें pedi mani crystal wash scrub है। फ़र्स्ट वो मैं कर रही हूँ, तो मैं अपना वीडियो बना रही हूँ। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं आपको ये पेडिक्योर मैनीक्योर का दिखाऊँ कि घर में भी किया जा सकता है और अमेज़ोन से मंगाया जा सकता है। इस ऑर्डर को आप अपना मंगा सकते हैं और बहुत इजी वे में हो जाता है। हल्के गुनगुने पानी के साथ आप इसको रब कर लेंगे और मैंने भी किया है इसको। और अभी पैर साफ़ हो जाएंगे, मुलायम हो जाएंगे, क्योंकि सर्दियाँ आ रही हैं तो पैरों का भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो Karwa chauth से ही तैयारी शुरू हो जाती है कि हमें सर्दियों में थोड़ा सा ध्यान रखना है पैरों का। और देखिए थोड़ा सा गुनगुना पानी मैंने हस्बैंड से मंगाया है, क्योंकि हम दोनों लोग हैं इस समय यहाँ पे, तो मैं उठ नहीं पा रही थी कि मैं उठ के ले आऊँ, लेकिन मैंने उनसे मंगा लिया है। फिर सेकंड मेरा है, उसमें कई एक सिक्स पैकेट है, तो मैं पूरे सब दिखा रही हूँ। सेकंड मैनी वॉश है, तो वो भी सेकंड नंबर पे है, तो वो भी हम आपको दिखा रहे हैं। उससे भी करना है इसमें पैरों में मसाज। मेरे पास छिछला वाला स्टूल वो नहीं है टब, तो मैंने बाल्टी में किया और स्टूल पे पैर रख लिया है मैंने। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरह से कर रही हूँ और अपने हाथ से खुद भी किया जा सकता है इस तरह से पेडिक्योर मैनिक्योर। अगर आप मार्केट में टाइम हो तो आप करा सकते हैं, लेकिन अगर आप घर में करना चाहें तो आप इजी वे में घर में भी कर सकते हैं, क्योंकि इस समय पार्लर बहुत बिजी होते हैं और पार्लर में लगता है बहुत टाइम, तो मैंने कर लिया है घर में और मैं घर में ही कर रही हूँ इसमें से देख देख करके। और फिर थर्ड नंबर पे है पेडी मैनी माइक्रो पील, तो उससे कर रही हूँ। और एक ये मैंने अपने घर से स्क्रबर निकाला है, उससे मैं थोड़े से डेड स्किन निकाल रही हूँ। और मैंने पहले नेल पॉलिश से, वो थिनर से, नेल पॉलिश रिमूवर से निकाल दिया है नेल पॉलिश, तब मैंने स्टार्ट किया है। और आप देख रहे हैं फिर अब मैंने एड़ियों को भी साफ़ कर लिया है। उसके बाद हमारा चौथा स्टेप है pedi mani bubbles gum powder. तो ये बबल गम वाला है, इसलिए हम इसको बबल गम वाले को दिखा रहे हैं। अभी ये पानी में पड़ते ही छोटे-छोटे से बबल्स तैयार हो जाएंगे और ये हाथों पैरों की जो गंदगी होती है उसको खींच लेते हैं। तो मैं उसको दिखा रही हूँ स्क्रब के और वॉश के बाद का है, ये पील के बाद का है। तो जब उसमें दिखाया है तो बहुत अच्छा लग रहा है। और थोड़ी देर बाद जब ये देखिए हम पैरों की एड़ी और तलवे भी सब साफ़ कर ले रहे हैं और उससे देख रहे हैं आप कि मतलब स्मूथ और सॉफ्ट हो जाएंगे हाथ पैर।
और ये अब हमारा बबल गम वाला आ गया है फोर्थ स्टेप। तो अब हम आपको दिखा रहे हैं, बहुत हल्का सा गुनगुना पानी रखेंगे, पहले वाला सारा पानी फेंक देंगे और हल्का गुनगुना है जिसको आप टच कर सकें, इस टाइप का पानी लेंगे। ये बबल गम वाला पाउडर है, ये पानी में डालते ही बबल्स अपने आप फूल जाएंगे और जब आप इसमें पैर डाल के बैठेंगे, देखिए अभी अपने आप थोड़ी देर में फूलना शुरू हो जाएंगे। तो इसको अभी हमने थोड़ा थोड़ा सा ऐसे ही सूखा लगा लिया है, बाकी पानी में डालने के बाद ये अभी अपने आप पूरा आ जाएगा सही से। तो मैंने यूज़ किया, मुझे बहुत अच्छा लगा है और मेरी थोड़ी सी तैयारी घर में हो गई है। बाकी मैं पार्लर जाके फेशियल वगैरह करा लूँगी और बाकी मुझे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, मैं इसलिए बहुत टाइम नहीं पार्लर में दे पाऊँगी, तो मुझे घर का भी काम करना है। तो मैंने ये अपना ही देखिए थोड़े से मैं फूल गए हैं, अच्छे लग रहे हैं। ये देखिए मैं आपको दिखा भी रही हूँ कि ये इस तरह से छोटे छोटे बबल्स तैयार हो जाते हैं, रबर रबर टाइप के लगते हैं। और ये देखिए पूरे फूल गए हैं, तो बाल्टी फुल हो गई है, पानी दिखना बंद हो गया है अब इसमें। और इसी तरह से करके अपने पैरों को साफ़ कर लीजिए, फिर एक साफ़ तौलिया से आप उसको पैरों को साफ़ कर सकते हैं। फिर फिफ्थ नंबर पे है पैडी मैनी मसाज क्रीम, ये इसका स्टेप फाइव है और मैंने इसको लगाना शुरू किया है अपने पैरों में। अब आप देख सकते हैं कि ये लास्ट फिफ्थ है, एक लास्ट में पैक है और पैक लगा के मैं अपने पेडिक्योर मैनिक्योर को बंद कर दूंगी और स्किन बहुत अच्छी हो जाएगी, साफ़ सुथरी हो जाएगी और पैरों को भी आराम देना चाहिए, तो कभी-कभी इस तरह से कर लेना चाहिए पैरों के लिए। और सर्दियों में मौसम का चेंज होता है तो इससे पैरों को भी आराम मिल जाती है। ये देखिए मैंने लास्ट में ये इसका पैडी मैनी मास्क ये लगा लिया है, सिक्स स्टेप है और इसको लगा के करीब 10 से 15 मिनट रुका जाता है। तो इसको लगा के मैंने छोड़ दिया है, फिर ये जब सूख गया है तो उसके बाद मैंने इसको धुल लिया है। लास्ट में आप वॉश कर करके और इसको देख सकते हैं कि हाथ पैर आपके साफ़ और सॉफ्ट हो जाएंगे। तो आप देखेंगे कि खुद ही आपको अच्छा लगेगा। मुझे भी बहुत अच्छा लगा है, मैंने आपको दिखाया है इस तरह से। और ये मेरा फर्स्ट वीडियो है जो मैंने पेडिक्योर या मैनिक्योर का ब्यूटी टिप्स के हिसाब से दिया है, वो भी Karwa chauth स्पेशल है और ऐसा हम आप कर सकते हैं, इसलिए हमने घर के लिए ही बनाया है और हाउस वाइफ के लिए कि जो नहीं जा सकती ये उनके लिए। फिर मैं अपने नेल पेंट पसंद करा रही हूँ हस्बैंड से कि कौन सा लगाऊँ, तो मुझे लाइट पर्पल उन्होंने बताया, मैंने लाइट पर्पल लगाया है। तो आप देख सकते हैं गाइस बिल्कुल टैनिंग हट गई है, पैरों से निशान गंदे से वाले हट गए हैं, फटे पैर भी नहीं दिखाई दे रहे हैं और पैरों को।